एक एसी ही घटना चीन की लड़की के साथ हुई इस लड़की का पैर टॉइलेट में जाकर फ़ंज गया जिसकी वजह से वह घंटों वहीं बैठी रही लड़की का पैर निकालने के लिए पहले घर वालों ने सारी कोशिश आजमाई लेकिन पैर तस से मज नहीं हुआ आसपास के लोग भी वहाँ आ गए और वहाँ भी जमा हो गई बाथरूम में थोड़ी देर बाद लोगों को घुटन महसूस होने लगी और उस महिला की हालत खराब हो लगी सारी कोशिशे फेल होने के बाद प्रशासन से मदद की गुहार लगाई गई प्रशासन की टीम के लोगों ने भी घंटो की मशकत की लेकिन फिर भी उसका पैर नहीं निकाला आखिरकार टॉयलेट की सीट को तोने का फैसला किया गया लेकिन इसमें डर इस बात का था कि लड़की के पैर में चोटा सकती थी लेकिन इसके अलावा कोई और रास्ता न था कई उपकरणों का यूज़ कर सीट को तोड़ दिया गया करीब 6 घंटे बाद महिला का पैर से गड़्धे से निकाल लिया गया और उसको कोई चोट भी नहीं आई